नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 4 अक्टूबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है सोमवार का है, कृष्ण पक्ष की तेरहवीं तिथि है, नक्षत्र पूर्वा है, योग शुभ है। दिन का जो करण है वह गर है और जो रात का जो करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर एक बजकर चौवालीस मिनट से लेकर तीन बजकर पंद्रह मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर बारह बजकर उनचालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आप आरंभ कर सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर नौ बजकर सत्रह मिनट तक और यमगंड काल सुबह छः बजकर सुबह दस बजकर छियालीस मिनट से लेकर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी आरंभ नहीं करना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन सिंह राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा हर्षल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार नेपच्यून के साथ प्रतियोग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा उसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके लाभ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो घर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है, मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है, तो उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज के दिन बड़ी रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ आपके दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, कमिटमेंट या फिर प्रॉमिसेस बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार अगर आपको कोई ट्रैवलिंग करनी है तो सोच समझ कर आगे बढ़िए, क्योंकि जिस कारणवश आप ट्रैवलिंग करोगे वो कारण आपका पूरा नहीं होगा। उस प्रकार आज आप घर पर रहना को पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, लेकिन आज के दिन किसी भी प्रकार की इन्वेस्टमेंट नहीं करना। अगर आप खर्चे करते हो तो वो खर्चे भी आपके पूरे नहीं हो पाएंगे। तो पैसे खर्च करने के मामले में आज को आज के दिन आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। हालांकि पैसों की इनकम आज के दिन आपको अच्छे मिल सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर आपके काम की अच्छी एप्रिसिएशन हो सकती है। अगर आप कोई व्यवसाय करते हो तो वहाँ पर भी आपके इनकम काफ़ी अच्छे सकते अच्छी हो सकते हैं। कुछ अच्छी कल्पनाएं भी आपको या फिर आइडियाज जिसे हम कहते हैं वो आपको आपके बिजनेस के बारे में आ सकते हैं। लेकिन सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। तो ये दो तीन बातें उसके ऊपर आज के दिन आपको अनुभव आ सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। पहली सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उनके सेहत के बारे में भी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। आज के दिन आपका घूमना फिरना हो सकता है और वह घूमना फिरना आपके लिए सकारात्मक होगा, उससे आपको कुछ फायदे भी मिलेंगे। तो ये जो दो तीन बातें हैं उसके ऊपर थोड़ा सा अमल करना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो आपका दिन है आपके लिए अशुभ फलदायी साबित हो सकता है। आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा, खास करके आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ किसी किन्हीं बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, वो मिसअंडरस्टैंडिंग काफ़ी बढ़ भी सकती है। प्रत्यक्ष लाभ के बारे में भी छोटी मोटी प्रॉब्लम आ, आ जाएंगे, जिसकी वजह से आपका जो मूड होगा वो नॉर्मल देखा नहीं जाएगा। तो थोड़ा सा आज अपने भावना के ऊपर कंट्रोल करना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, मिसअंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बढ़ भी सकती है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज के दिन किसी भी प्रकार के बड़े ट्रेड या फिर रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है, अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर आपके काम की अच्छी अप्रिसिएशन हो सकती है। जो वृश्चिक राशि के व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है, उनके लिए भी आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। आज आपका कॉन्फिडेंस भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, लेकिन घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो अगर आप आपको आज के दिन किसी बड़ी योजना पर अगर कोई डिसीजन लेना है, किसी भी प्रकार का अगर आज आज आपको डिसीजन लेना है, तो आज के दिन वो कृपया डिसीजन न ले। उसी प्रकार घूमने फिरने वाली बात है, ट्रैवलिंग वाली बात है, तो भी थोड़ा सा ध्यान रखिए। सबसे महत्वपूर्ण बात, सेहत के ऊपर ध्यान रखना काफ़ी आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ है चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ है चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी, लेकिन खुद के सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर ऐसे कोई संकेत आप तुम आपको मिलते हैं सेहत के बारे में तो उसके ऊपर तुरंत काम करना होगा। रिलेशनशिप के मामले में आज का जो आपका दिन है शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में से हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है और आप के राशि में से नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो जो भी महत्वपूर्ण काम है, खास करके आपके जॉब के बारे में या फिर आपके व्यवसाय के बारे में, तो वो आज के दिन आप कर सकते हो। उसके रिलेटेड कोई ट्रैवलिंग है तो भी वो आज के दिन आप कर सकते हो। लेकिन अगर आपका विवाह हुआ है तो जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से ये बात होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। थोड़ा सा खुद पर संयम रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तो यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखिए जहाँ पर आप काम करते हो।
नौकरी करते या फिर व्यवसाय करते वहाँ पर के वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। जो मीन राशि के व्यक्ति जॉबलेस है उनको जॉब नहीं मिल रही, उनका आज के दिन जॉब मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर थोड़ी सी समस्याएं सामने आ सकती है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी आज के दिन बड़े रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों, ये था दिनांक 4 अक्टूबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको यह राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।